Welcome back Old Book Acad.
Hello students, आज हम डिस्कस करने वाले हैं वो 17 और 18 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। और यहाँ पे हमारे 17 के टू पार्ट्स दिए हैं, इन्हें हम वन बाई वन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है 17 का फर्स्ट पार्ट है, उसमें कहा जा रहा है A and B and B हमारे दो पार्टनर हैं, उनका profit sharing ratio four is to three है। सी एडमिटेड वन फिफ्थ शेयर और सी एक न्यू पार्टनर आता है उसे वन फिफ्थ के लिए वो एडमिट करते हैं। A and B decided the share equally in future और फ्यूचर में वो ए एंड बी जो पार्टनर है हमारे ओल्ड वो इक्वली शेयर प्रॉफिट अपना बांटेंगे। Calculate the new ratios and sacrificing ratio, तो हमसे न्यू रेशो Sacrificing ratio निकलवा रहा। तो सबसे पहला हमारा काम क्या रहेगा, A and B. A and B दो हमारे पार्टनर है, उनका Profit Sharing Ratio कितना है, four upon seven is to three upon seven, यही है। उसके बाद में अब हमारा सी एक न्यू ज्वाइन करता है फर्म, जिसका हिस्सा रहता है वन फिफ्थ, वन फिफ्थ के लिए ज्वाइन करता है। और यहाँ पे हमसे क्या दिया जाता है, A and B the equally future में मतलब इक्वली शेयर अपना बांटेंगे और कैलकुलेट करवा लेता है न्यू पी एस आर और Sacrificing. और हमें कुछ नहीं दिया गया होता है। जब हमारे साथ ऐसी कंडीशन होती थी तो हम क्या करते थे, let the one share, let the total share is equal to one मानते थे, one minus one upon five is equal to आ जाएगा फोर अपॉन फाइव। ये हमारा आ गया रिमेनिंग शेयर, रिमेनिंग शेयर आ गया, रिमेनिंग शेयर आ गया। अब हमें क्या करना है, ये हमारा रिमेनिंग शेयर आ गया, ठीक है। सी को हमने दे दिया, मत दो भाई तुम दोनों, हमने सी को दे दिया। अब ये जो बचा ये किसमें बटेगा, ये हमारा ए एंड बी का बचा, ए एंड बी को भी देना भाई। ए एंड बी हमारे कैसे बांट रहे थे, इक्वली बांट रहे थे। क्वेश्चन में हमसे कहा गया था कि इक्वली लेंगे तो new share of A is equal to कितना आ जाएगा, इक्वली की बात कर रहे थे ना, one upon two into four upon five is equal to आ जाएगा, तो यहाँ हमारा आ जाएगा टू अपॉन फाइव, ये आ गया। बी का निकाल देंगे new share, new share of B, B का न्यू शेयर कितना था हमारा, इसे भी हम इक्वली देंगे, is equal to remaining share हमारा four upon five is equal to आ जाएगा हमारा is equal to two upon five. ये हमारा सी का, तो सी का तो हमें दिया हुआ था, सी का क्या था, वन अपॉन फाइव, ये हमारा सी का था। तो हमारा new Profit Sharing Ratio, new Profit Sharing Ratio आ जाएगा N P S R is equal to आ जाएगा two upon five is to two upon five is to one upon five. तो आंसर हो जाएगा two is to two is to one. ये हमारा new Profit Sharing Ratio हो जाएगा। दूसरी बात हमसे कह रहा था, हमने न्यू Profit Sharing Ratio निकाल दिया, Sacrificing भी निकलवा रहा है। भाई Sacrificing भी तो निकालना है हमें। तो Sacrificing का फार्मूला हमारा क्या होता था? Sacrificing का फार्मूला हमारा होता था Sacrificing Ratio is equal to old minus new ratio, आप लगा लेना ओल्ड माइनस न्यू, ठीक है। अब तो हमारा ए का Sacrificing क्या हो जाएगा, Sacrificing, Sacrificing बाय ए, तो ए सेक्रीफाइस कितना कर रहा था, ओल्ड शेयर कितना था ए का, four upon seven minus new कितना आया था, टू अपॉन फाइव, यही तो आया था। एलसीएम ले लो यहाँ पे, एलसीएम हमारा कितना आ जाएगा थर्टी फाइव, इसकी इसकी हम मल्टीप्लाई कर देंगे कितना आ जाएगा सेवन थर्टी फाइव, और यहाँ हमारा आ जाएगा twenty minus fourteen is equal to six upon thirty five, ये आ गया। अब बी का, बी का Sacrificing निकाल तो बी का हमारा कितना था थ्री अपॉन सेवन, और हमेशा ध्यान रखना Sacrificing हमारा ओल्ड पार्टनर्स का निकलता है, ठीक है, तो इसलिए हमें ओल्ड पार्टनर्स का है कैलकुलेट करना है, न्यू से हमें कोई मतलब नहीं है। माइनस हमारा न्यू क्यों क्या आया था, न्यू आया था हमारा बी का two upon five is equal to हमारा यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे, हमारा एलसीएम आ जाएगा थर्टी फाइव, एलसीएम कितना आ जाएगा थर्टी फाइव आ जाएगा एलसीएम। और उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर भी हमें जो हमने ऊपर करा था वही करना है, मल्टीप्लाई कर देनी है। यह हमारा आ जाएगा fifteen minus fourteen is equal to यहाँ आ जाएगा वन अपॉन थर्टी फाइव। तो हमारा Sacrificing ए एंड बी का कितना आ जाएगा, Sacrificing, sacrificing A and B, हमारे ओल्ड पार्टनर कौन थे, ए एंड बी थे, तो Sacrificing हमारा इन्हीं का आएगा, कितना आ जाएगा, is equal to six upon thirty five is to one upon thirty five, तो आंसर आ जाएगा सिक्स इज टू वन। ये हमारा Sacrificing आ गया, तो ये हमारा आंसर हो गया, ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। नेक्स्ट इसका पार्ट है, हम उसकी तरफ बढ़ते हैं। यहाँ कहा जा रहा है A, A and B, A B and C, यहाँ पे ए बी एंड सी हमारे एंड डी चार पार्टनर हैं, सॉरी चार पार्टनर हैं, और उनका Profit Sharing Ratio हैगा thirty six is to twenty four is to twenty is to twenty. ये उनका प्रॉफिट शेयर दे रखा है ओल्ड पार्टनर्स का हमारा। चलिए नोट डाउन कर लेते हैं। सबसे पहले A B C and D, and D है हमारे, इनका Profit Sharing Ratio दिया है thirty six is to twenty four is to twenty is to twenty, ये हमारा ओल्ड पार्टनर्स का दिया है। उसके बाद में कहा जा रहा है E join the partnership twenty percent share, और जो हमारा ई ज्वाइन करेगा, ई एक न्यू पार्टनर आया फर्म में, उसका हिस्सा जो इनके प्रॉफिट में रहेगा वो ट्वेंटी परसेंट का रहेगा। यहाँ पे हमें परसेंटेज में दे दिया है, तो हो सकता है आप लोगों को कंफ्यूजन हो रहा हो, दिक्कत हो रही हो, चलिए कोई बात नहीं, हम इसे फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे। तो फ्रैक्शन में जब हम परसेंटेज हटाते हैं तो क्या होता था, याद करिए, ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, क्योंकि हमने परसेंटेज हटाया, ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा जीरो से जीरो चला जाएगा, ठीक है, कितना बचा टू अपॉन टेन। अब टू से काट दीजिए टेन को तो आ जाएगा वन अपॉन फाइव। ये हमारा फ्रैक्शन में आ गया। कोई कंफ्यूजन? ओके, चलिए यहाँ तक हमने सॉल्व कर लिया। अब हमसे कहा जा रहा है A B C and D would in future share profit among themselves as the three upon ten, four upon ten, two upon ten and one upon ten. Calculate the new Profit Sharing Ratio is admission, ठीक है, मतलब ई के एडमिशन के बाद जो है इन लोगों का जो ओल्ड पार्टनर्स हमारे, इनका न्यू Profit Sharing Ratio ये हो जाएगा। अब इन्होंने ई की तो कोई बात ही नहीं करी, ई की कोई बात ही नहीं कर रहा है, तो यहाँ पर भी हमें क्या करना है, वही हमारा फर्स्ट वाले में भी सी की कोई बात ही नहीं कर रहा था, यहाँ पर भी ई की कोई बात नहीं कर रहा है। इस कंडीशन में हमें क्या करना होता था, टोटल शेयर लो मत दो, हम टोटल शेयर क्या कर लेंगे, वन मान लेंगे।
Let the total share, let the total share कितना वन मान लें, वन माइनस वन माइनस कितना आया था हमारा ई का, ई का आया था one minus five is equal to आ जाएगा यहाँ पे हमारा कितना आ जाएगा भाई फोर अपॉन फाइव। ये हमारा आ गया रिमेनिंग शेयर। क्या आ गया? रिमेनिंग शेयर। मतलब हमने जो हमारा ई था उसे हमने दे दिया। अब ये हमारा जो बचा ये हमारा इन चार पार्टनरों में बंटना है, और किस शेयर में बंटना है ये यहाँ पे दे रखा है इन्होंने पहले ही कि भाई इस इसमें बटेगा आप जो प्रॉफिट होगा फ्यूचर में। ठीक है, तो चलिए डिवाइड कर देते हैं। न्यू यहाँ कहा जा रहा है new share of A, new share of A, A का न्यू शेयर, ओल्ड शेयर हमारा वो क्या निकल के आता है हमारा रिमेनिंग शेयर था हमारा, कहाँ गया रिमेनिंग शेयर निकला था four upon five remaining share into, अब न्यू जो उनके शेयर थे वो क्या थे, ए का हमारा ये था भाई, वही कह रहे हैं ना कि जो फ्यूचर में अब जो अपना फ्यूचर प्रॉफिट बांटेंगे वो इस शेयर में बांटेंगे, अब पीछे वाले से हमें कोई मतलब नहीं है। तो three upon ten is equal to आ जाएगा हमारा ट्वेल्व अपॉन फिफ्टी। अब बी का new share of B is equal to new share of B four upon five remaining तो हमारा यही रहेगा। बी का कितना था, बी का था फोर अपॉन टेन, यही तो था। तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा सिक्सटीन अपॉन फिफ्टी। ठीक है, यहाँ हमारा आ जाएगा सिक्सटीन अपॉन फिफ्टी। सी का निकाल दीजिए तो new share of C is equal to आ जाएगा हमारा सी का रिमेनिंग शेयर था four upon five into C का कितना था न्यू देखो टू अपॉन टेन, भाई ये दिए हुए हैं हमारे two upon ten is equal to आ जाएगा यहाँ पे हमारा एट अपॉन फिफ्टी।
उसके बाद में फिर किसका निकलवा रहा है, हमने सी का निकाल दिया, अब डी का निकाल दो, न्यू शेयर ऑफ डी। तो डी का हमारा कितना था, डी का रिमेनिंग शेयर, पहले तो हम रिमेनिंग शेयर लिखेंगे, इनटू डी का हमारा था, डी का था one upon ten, one upon ten new share था उसका। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा फोर अपॉन फिफ्टी। अब कौन रह गया भाई, ई, ई को भी तो देना है ना, ई का तो हमारा दिया हुआ था ऑलरेडी। तो E share is equal to हमारा था वन अपॉन फाइव, ये आ गया था हमारा वन अपॉन फाइव जो ऑलरेडी गिवन था क्वेश्चन में। लेकिन यहाँ हम डिनोमिनेटर इक्वल करेंगे तो उसके लिए क्या करेंगे, ऊपर नीचे हम टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, इज इक्वल टू आ जाएगा हमारा ten upon fifty, ten upon fifty. तो यहाँ पे हमारा न्यू आ जाएगा, यहाँ पे न्यू Profit Sharing Ratio आ जाएगा twelve upon fifty is two upon fifty is to sixteen upon fifty is to eight upon fifty, four upon fifty और फिर आ जाएगा टेन अपॉन फिफ्टी। तो फिफ्टी से फिफ्टी हमारा कैंसिल हो जाएगा, हमारा आ गया answer six is to eight is to four is to two is to five, ये हमारा आंसर हो गया।
Thank you for watching my channel and please like, subscribe and share.